हेलो फ्रेंड्स, मैं कुंदन कुमार आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel villagers concept में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी हम लोग घटना चक्र बुक से बिहार पुलिस कांस्टेबल का जो प्रीवियस एग्जाम हुआ है 2010 से लेकर 2022 तक, उसको जो है सेट वाइज जो है हम लोग क्लियर कर रहे हैं। तो आज का जो वीडियो है वह वह वीडियो है बिहार पुलिस कांस्टेबल एग्जाम जो हुआ था आठ तीन दो हज़ार बीस को, First shift का जो इसका जो क्वेश्चन है वो आज हम लोग क्लियर करेंगे। तो फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो, लेकिन उससे पहले आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन होगा उसको दबाना मत भूलिएगा, ताकि कोई भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिले आप लोगों को। और अगर आप लोग इसका जो प्रीवियस सेट हम लोग जितना अभी से आज से पहले जितना कराए हैं अगर वो वीडियो नहीं देखें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस सारे वीडियो का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप लोग उसको देख सकते हैं, या फिर हमारे चैनल के प्ले में भी जाके आप लोग उसको देख सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं बिहार पुलिस कांस्टेबल जो एग्जाम हुआ था, कंडक्ट कराया गया था आठ तीन दो हज़ार बीस First shift का जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को जो है हम लोग आज देखेंगे। और इसमें हम लोग जो है mainly G K G S current affairs और हिंदी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हो वो सारे के सारे क्वेश्चन जो है कवर करेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जो दिया हुआ है वह है कि निम्नलिखित में से कौन प्रेम शब्द का पर्यायवाची नहीं है। प्रेम शब्द का पर्यायवाची नहीं है, सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, घृणा जो है प्रेम शब्द का पर्यायवाची नहीं है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात में दिया हुआ है कि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित महाकाव्य कौन सा है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कामयानी। कामयानी जो है जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित महाकाव्य है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ में दिया हुआ है कि अरुण यह मधुमय देश हमारा, अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। उपर्युक्त काव्य पंक्तियाँ किस कवि द्वारा रचित है? सही आंसर हो जाएगा इसका जयशंकर प्रसाद के द्वारा, जयशंकर प्रसाद के द्वारा। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन। अब आइए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर दस में दिया हुआ है कि साहित्यिक का शुद्ध शब्द क्या होगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा साहित्यिक। ऑप्शन नंबर बी जो में जो बी में जो दिया हुआ है साहित्यिक, ये जो है इसका शुद्ध शब्द हो जाएगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन और वह है क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में दिया हुआ है कि आंखों देखा गदर, आंखों देखा गदर रचना की विद्या क्या है। सही आंसर हो जाएगा इसका संस्मरण। संस्मरण जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेरह में दिया हुआ है कि यदि वह परिश्रम करता तो प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होता, वाक्य किस प्रकार का है। यह वाक्य जो है किस प्रकार का है, तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी संकेतार्थक वाक्य। यह कौन सा वाक्य हो जाएगा? संकेतार्थक वाक्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि जो कम बोलता है उसके लिए उपयुक्त शब्द कौन सा है। सही आंसर हो जाएगा इसका मितभाषी। मितभाषी, जो कम बोलता है उसके लिए जो प्रयुक्त शब्द होता है वो होता है मितभाषी, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह में दिया हुआ कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित कविता की परख किस प्रकार का निबंध है? कविता की जो परख है वह किस प्रकार का निबंध है? तो यह है समीक्षात्मक निबंध। समीक्षात्मक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 18 में दिया हुआ है कि निम्न वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? निम्न वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य जो है वह कौन सा है? तो अशुद्ध वाक्य दिया हुआ है ऑप्शन नंबर सी में, मैंने हस्ताक्षर कर दिया है, हस्ताक्षर कर दिया है, ये जो है अशुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की वर्तनी दृष्टि से अशुद्ध विकल्प को चुनिए। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए और डी दोनों हो जाएगा, दवाइयाँ और मृत्यु उपरांत जो है दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 20, किस विकल्प में आ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? सही आंसर हो जाएगा इसका आख्या, आख्यायिका। आख्यायिका में जो है आ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे 21 नंबर में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, Sirocco Canada, ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस में दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सौर मंडल का सदस्य नहीं है? सौर मंडल का सदस्य जो है कौन नहीं है? सही आंसर हो जाएगा इसका ताराकार। ताराकार जो है सौर मंडल का सदस्य नहीं है। उसके बाद अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस में दिया हुआ है कि स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? सही आंसर हो जाएगा इसका राजमार्ग, राजमार्ग के विकास से स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना को जाना जाता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कि भारत की कौन सी निर्यात नीति ने ऋणात्मक सूची के अलावा सभी मदों की स्वतंत्र आयात की अनुमति दी है? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी में दिया 2015 से 2020, 2015 से 2020 जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 कि इंग्लैंड ने अमेरिका पर स्टाम्प एक्ट किस वर्ष लागू किया था? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सत्रह सौ पैंसठ, ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इंग्लैंड ने अमेरिका पर स्टाम्प एक्ट जो है वह लागू किया था। आइए इसके बारे में जानते हैं कि इंग्लैंड ने अमेरिका पर सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में स्टाम्प एक्ट लागू किया था। इस कानून के द्वारा समाचार पत्रों, पत्रिकाओं, पट्टों तथा कानूनी दस्तावेजों आदि पर स्टाम्प लगाना आवश्यक हो गया था। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन 26 नंबर की निम्न में से कौन सा प्रभुसत्ता यानी कि संप्रभुता का लक्षण नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा इसका अवशिष्टता। अवशिष्टता जो है वह प्रभुसत्ता यानी कि संप्रभुता का लक्षण नहीं है। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन 27 नंबर की कालगुर्ली किसके लिए प्रसिद्ध है? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी सोना के लिए। कालगुर्गी जो, कालगुर्ली जो है वह ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, जो सोने के खान के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन देखेंगे 28 नंबर की भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे है? सही आंसर हो जाएगा इसका संविधान संशोधन से। तीन सौ अड़सठ का जो संबंध है वह किससे है? तो संविधान संशोधन से है। नेक्स्ट है 29 नंबर की 2001 से 2011 की जनगणना में बिहार की दशकीय वृद्धि दर क्या थी? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए 24, 25.42%।
उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी नंबर कि अशोक के प्रस्तर अभिलेख, अशोक के प्रस्तर अभिलेख खाली जगह के प्रतीक थे। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी प्रशासन। यहाँ पे जो खाली जगह है वहाँ पे हो जाएगा प्रशासन, यानी अशोक के प्रस्तर अभिलेख प्रशासन के प्रतीक थे। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर इकतीस में दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी प्रतिबद्ध न्यायपालिका। प्रतिबद्ध न्यायपालिका जो है वह भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, जोते हुए खेत का प्रमाण सिंधु सभ्यता के किस स्थान से मिला है? तो यह मिला है कालीबंगा से। कहाँ से मिला है? कालीबंगा से मिला है। और यह कालीबंगा जो है वह कहाँ है? राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट देखेंगे थर्टी थ्री नंबर की संविधान का अनुच्छेद फिफ्टी सिक्स संबंधित है किससे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल प्रावधान से। किससे संबंधित है? भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल प्रावधान से। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर चौंतीस, भारत में जैव विविधता की दृष्टि से कौन सा तप्त स्थल में शामिल है? सही आंसर हो जाएगा इसका पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट जो है वह तप्त स्थल में शामिल है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव नंबर, निम्नलिखित में कौन सा एक उपनिषद के उदय का अत्यधिक उपयुक्त कारण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धर्म सुधार। धर्म सुधार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे थर्टी सिक्स की भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार प्रदत्त है संविधान किस संविधान के अनुच्छेद के द्वारा? तो राइट आंसर हो जाएगा संविधान के अनुच्छेद उन्नीस के द्वारा जो है भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार प्रदत्त है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, व्यष्टि अर्थशास्त्र का संबंध किससे है? सही आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत आर्थिक एजेंटों के व्यवहार से। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन थर्टी एट नंबर, बिहार एवं उत्तर प्रदेश राज्यों की सम्मिलित परियोजना कौन सी परियोजना है? तो वह परियोजना है गंडक परियोजना। गंडक परियोजना जो है वह बिहार एवं उत्तर प्रदेश की सम्मिलित परियोजना है। गंडक परियोजना जो है वह बिहार, उत्तर प्रदेश तथा नेपाल की संयुक्त परियोजना है और यह परियोजना जो है किस नदी पर है? तो वह गंडक नदी पर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में दिया हुआ है कि सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है कोलकाता में। कहाँ पे स्थित है? कोलकाता में स्थित है सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर चालीस कि भूमिपुत्र शब्द किस समस्या से संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा इसका क्षेत्रवाद से संबंधित है। भूमिपुत्र समस्या जो है वह किससे संबंधित है? तो वह है क्षेत्रवाद से संबंधित। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस कि भारत में पूंजी खाते की परिवर्तनीयता पर कौन सी समिति बनी हुई है? तो उस समिति का नाम है तारापोर समिति। कौन सा? तारापोर समिति जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए कुछ फैक्ट्स जानते हैं इसके बारे में कि भारत में पूंजी खाते की परिवर्तनीयता पर तारापोर समिति का गठन किया गया था और इसका गठन आरबीआई द्वारा किया गया था उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में, आप ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू कि पुस्ताज घास प्रदेश कहाँ पाया जाता है? पुस्ताज घास प्रदेश कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ हंगरी में। कहाँ पे पाया जाता है पुस्ताज घास प्रदेश? तो हंगरी में पाया जाता है।
उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43, निम्नलिखित में से किसने वाटर फ्रेम नामक कताई मशीन का आविष्कार किया था? वाटर फ्रेम नामक कताई मशीन का आविष्कार किया था। ये आविष्कार किया था रिचर्ड आर्कराइट के द्वारा। यह किसने किया था? रिचर्ड आर्कराइट के द्वारा जो है यह किया गया था वाटर फ्रेम का आविष्कार। नेक्स्ट देखेंगे 44 नंबर, कुमार गंधर्व बेजोड़ गायिका किसे मानते हैं? कुमार गंधर्व गंधर्व बेजोड़ गायिका किसे मानते हैं? तो वह मानते हैं लता मंगेशकर को। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब उसके बाद अब आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 45 की कश्मीर घाटी निम्नलिखित में से किन पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पीर पंजाल और बृहत हिमालय के बीच। कश्मीर घाटी जो है वह किन पर्वत श्रेणियों के बीच में स्थित है? तो वह है पीर पंजाल, पीर पंजाल और बृहत हिमालय के बीच में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे 46 की भारत में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश से होने वाले प्रवाह को शामिल किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी में पूंजी खाते की जमा मदों में। पूंजी खाते की जमा मदों में जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे 47 नंबर के अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत मनुष्य के आ, कौन सा बल देता है, किस पर बल देता है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नैतिक विकास पर बल देता है। अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत जो है वह मनुष्य के नैतिक विकास पर बल देता है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग 48 नंबर की Cape of Good Hope, Cape of Good Hope की खोज किसने की थी? तो यह खोज किया गया था बार्थोलोम्यू डियाज के द्वारा। किसके द्वारा? बार्थोलोम्यू डियाज के द्वारा जो है केप ऑफ गुड होप की खोज की गई थी। उसके बाद हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन 49 नंबर कि जब नियोजित विनियोग बचत से अधिक हो तो क्या होगा? तो यह होगा कि ब्याज की दर घटती है। क्या होती है? ब्याज की दर घटती है। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता की अधिकतर मुहरें निर्मित है। सही आंसर हो जाएगा सेल खड़ी से। किससे? सेल खड़ी से। उसके बाद है 51 नंबर में कि निम्नलिखित में से कौन सा एक उपनिवेशवाद के उदय का अत्यधिक उपयुक्त कारण है? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी सामंतवाद। सामंतवाद जो है उपनिवेशवाद के उदय का अत्यधिक उपयुक्त कारण है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन number क्वेश्चन number बावन, प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को क्या कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका शून्यकाल। प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है शून्यकाल। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग आइए लेकिन इसके बारे में कुछ कुछ फैक्ट्स जानते हैं। आइए देखिए, लिखा हुआ है कि भारतीय संसद के दोनों सदनों में सत्र काल के दौरान कार्यवाही के प्रथम घंटे को प्रश्नकाल कहा जाता है, जिसका समय जो है वह 11 बजे से 12 बजे तक का होता है। प्रश्नकाल का जो समय होता है वह होता है 11 से 12 और इसके ठीक बाद के एक घंटे को हम लोग शून्यकाल कहा कहते हैं और जिसका समय 12 बजे से 1 बजे तक होता है। तो भारतीय संसदीय व्यवस्था में शून्यकाल भारत की देन है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 53 की बिहार में कुल संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या कितनी है? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ चालीस। चालीस जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जब वस्तु की कीमत बढ़ने पर कुल व्यय बढ़े तो मांग की कीमत लोच होगी क्या? सही आंसर हो जाएगा इकाई से कम। इकाई से कम जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखें 55 नंबर की विद्यालय की इमारत के रख रखाव पर किया जाने वाला खर्च कौन सा होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा पूंजीगत एवं विकास व्यय दोनों। पूंजीगत एवं विकास व्यय दोनों जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है 56 नंबर, गौतम बुद्ध ने धर्म चक्र प्रवर्तन कहाँ से प्रारंभ किया था, आरंभ किया था? सही आंसर हो जाएगा सारनाथ से। कहाँ से? सारनाथ से जो है धर्म चक्र प्रवर्तन जो है गौतम बुद्ध ने शुरू किए थे। नेक्स्ट है कि यह किसने कहा था कि राज्य व्यक्ति का पूर्वगामी है? तो यह कहा गया था अरस्तु के द्वारा। अरस्तु जो है कहा था कि राज्य व्यक्ति का पूर्वगामी होता है। अरस्तु के अनुसार राज्य एक अच्छे जीवन की आवश्यक शर्त है। नेक्स्ट 58 नंबर में है कि निम्नलिखित में से कौन सी संस्था पंचवर्षीय योजनाओं की क्रियान्वयन क्रियान्विति के लिए जिम्मेदार है? तो वह संस्था है योजना आयोग। योजना आयोग जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 59, अखिल भारतीय उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में सबसे ज़्यादा संयुक्त वजन वाला आइटम कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा इसका खाद्य और पेय। खाद्य और पेय जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे कि मेसोपोटामिया का अभिप्राय है क्या? सही आंसर हो जाएगा इसका दजला फरात नदियों के बीच की उपजाऊ धरती। मेसोपोटामिया का अभिप्राय है दजला फरात नदियों के बीच की उपजाऊ धरती। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 कि निम्न में से कौन सा मूल मात्रक नहीं है? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी ओम। ओम जो है एक मूल मात्रक नहीं है। नेक्स्ट है कि गैमेक्सिन, डीडीटी और ब्लीचिंग पाउडर महत्वपूर्ण यौगिक है किसके? सही आंसर हो जाएगा क्लोरीन के। गैमेक्सिन, डीडीटी और ब्लीचिंग पाउडर जो है महत्वपूर्ण यौगिक किसके हैं? तो वह है क्लोरीन के। उसके बाद हम लोग देखेंगे 63 नंबर, निम्न से कौन सा एस ओ एस बंध प्रदर्शित करता है? सही आंसर हो जाएगा S two S two H two S two O seven. उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन number 64, natural selection का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? यह प्रतिपादित किया गया था चार्ल्स डार्विन के द्वारा। नेचुरल सिलेक्शन जो है, नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी, वह चार्ल्स डार्विन के द्वारा जो है वह प्रतिपादित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे 65 नंबर की नर प्रजनन तंत्र के विषय में कौन सा विकल्प सही है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए में प्रोस्टेट ग्रंथि, टेस्टोस्टेरोन और शुक्राणु। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स की एक हीटर का तंतु बना होता है किसका? सही आंसर हो जाएगा नाइक्रोम का। हीटर का तंतु जो है वह किसका बना होता है? तो नाइक्रोम का बना होता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 67 कि के एम एन ओ फोर में मैग्नीज की ऑक्सीकरण संख्या क्या है? सही आंसर हो जाएगा इसका प्लस सात, प्लस सात जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि X E O two F two की आकृति होगी कैसी? सही आंसर हो जाएगा इसका त्रिकोणीय द्वि पिरामिडिक, त्रिकोणीय द्वि पिरामिडिक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सिक्सटी नाइन नंबर की डायबोरेन 120 डिग्री सेल्सियस पर अमोनियम से क्रिया करके क्या देता है? सही आंसर हो जाएगा इसका B two S two two N H three जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर सत्तर, एड्स रोग का जनक है एक क्या? सही आंसर हो जाएगा इसका विषाणु। विषाणु जो है एड्स रोग का जनक है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन की हुक के नियमानुसार कम निरूपण के लिए क्या होता है? सही आंसर हो जाएगा प्रतिबल बराबर जो है ई विकृति हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है सेवेंटी टू नंबर की निम्न में से कौन सा अंग मनुष्य के मादा प्रजनन से संबंधित नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शुक्रवाहिका। शुक्रवाहिका जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सेवेंटी थ्री नंबर, निम्न में से किस अणु या आयन में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद हम देखेंगे अगला क्वेश्चन कि जेनर डायोड का प्रयोग किस रूप में होता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका वोल्टता नियंत्रक के रूप में जो है जेनर डायोड का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे वह ट्रिपलेट कोड जो अनुवाद प्रक्रिया को रोकता है, क्या कहला? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यू ए ए ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे सेवेंटी सिक्स नंबर की एसआई मात्रक में बोल्ट्जमान नियतांक का मान कितना होता है? सही आंसर हो जाएगा option number D, option number D जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन number seventy seven. Question number seventy seven में कि कौन सा जंतु चीरडिंबता दर्शाता है? चीरडिंबता दर्शाता है। सही आंसर हो जाएगा इसका फाइनोसोमा। फाइनोसोमा जो है चीरडिंबता को प्रदर्शित करता है। अगला क्वेश्चन देखिए सेवेंटी एट नंबर, मिट्टी में नमक की उच्च सांद्रता में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, लवणोद्भिद कहलाता है, लवणोद्भिद कहलाता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे seventy nine number question, beryllium, boron, magnesium तथा एल्यूमिनियम में निम्न में से किसका द्वितीय आयनन विभव अधिक होता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number A, option number A में दिया हुआ बोरान जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे अस्सी नंबर क्वेश्चन, ध्वनि सबसे तेज संचरण करती है किसमें? सही आंसर हो जाएगा इसका ठोस में। ध्वनि सबसे तेज संचरण किसमें करती है? तो ठोस में करती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा 81 नंबर की बसंतीकरण के लिए अनुकूलतम तापमान क्या है? सही आंसर हो जाएगा पाँच डिग्री सेल्सियस से लेकर दस डिग्री सेल्सियस। उसके बाद 82 नंबर, निम्नलिखित एल्केन के सही आईयूपीएसी नाम की पहचान करें। सही आंसर हो जाएगा इसका option number A, two two dimethyl butane, dimethyl butane. उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? सही आंसर हो जाएगा इसका कोयला। कोयला जो है अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन 84 नंबर की एक इलेक्ट्रॉन एवं प्रोटॉन की डी ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य समान है, किसका वेग अधिक होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका इलेक्ट्रॉन का वेग जो है वह अधिक होगा। उसके बाद 85 नंबर में है कि जल चक्र में कौन सी प्रक्रिया सम्मिलित नहीं होती है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संचलन। संचलन जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन 86 नंबर की संयोजक यौगिक क्या होता है? सही, सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, बंध अणु के बीच इलेक्ट्रॉनों के साझे से बनते हैं। उसके बाद 87 नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्बोहाइड्रेट नहीं है? सही आंसर हो जाएगा इसका ग्लाइसिन। ग्लाइसिन जो है एक कार्बोहाइड्रेट नहीं है। उसके बाद हम लोग 88 नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि पानी से बनने वाले बुलबुले में जो चमक होती है वह किस प्रक्रम के कारण होती है? सही आंसर हो जाएगा इसका प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के कारण जो है बुलबुले में चमक होती है। उसके बाद हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 89 क्वेश्चन नंबर 89 में दिया हुआ है कि रासायनिक परिवर्तन के लिए असत्य कथन छांटिए। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह उत्क्रमणीय परिवर्तन है। क्या है? उत्क्रमण, उत्क्रमणीय परिवर्तन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव के रुधिर का विडाल टेस्ट किसके संक्रमण को दर्शाता है? सही आंसर हो जाएगा इसका option number D, Salmonella typhi. Salmonella typhi जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का आठ तीन दो हज़ार बीस जो First shift का क्वेश्चन था, उसका सारा का सारा G K G S current affairs और हिंदी का क्वेश्चन। उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारे क्वेश्चन जो है अच्छे लेवल के क्वेश्चन लगे होंगे। एक बार कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों का इसमें से टोटल कितना क्वेश्चन सही हुआ। अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे telegram channel villagers concept को ज्वाइन कीजिए, वहाँ से फ्री में उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो चलिए फिर ऐसे वीडियो पाने के लिए इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन होगा उसको दबाना मत भूलिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।